दोस्तों, देश को आज़ाद हुए 75 साल हो गए। हमारा देश, पूरा देश इस टाइम 75 साल मना रहा है, चारों तरफ सेलिब्रेशन चल रहे हैं, देश उसमें देशभक्ति में डूबा हुआ है। 75 साल में हमने बहुत कुछ पाया, लेकिन ये वक्त सोचने का भी है। इन 75 साल में बहुत सारे ऐसे देश हैं जो हमसे आगे निकल गए। सिंगापुर को, सिंगापुर सिक्सटीज के अंदर आजाद हुआ था, आज वो हमसे आगे निकल गया। जापान और जर्मनी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में पूरी तरह से तहस नहस हो गए थे, बर्बाद हो गए थे दोनों, वो हमसे आगे निकल गए। ऐसे बहुत सारे देश हैं जो इन 75 साल में हमसे आगे निकल गए। हम पीछे क्यों रह गए? हमारे में क्या कमी है? भगवान ने हमको सब कुछ दिया है। भगवान ने, मैं हमेशा कहता हूं, जब पृथ्वी की रचना की तो भगवान ने सबसे खूबसूरत और सबसे अच्छी जगह भारत को बनाया। हमें पहाड़, नदियां, जड़ी बूटी, फसलें, मिनरल्स, सब कुछ दिया, समुद्र, सब कुछ दिया। क्या नहीं दिया भगवान ने? कोई कमी नहीं छोड़ी भगवान ने अपनी तरफ से। और जब भगवान ने पृथ्वी के ऊपर इंसान की रचना की, आदमी की रचना की, आदमी को बनाया, तो सबसे इंटेलिजेंट आदमी उसने भारत के लोगों को बनाया। हमारे भारत के लोग पूरी दुनिया में घूमते हैं। आप जितनी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं, उठा के देख लो, सबके टॉप के ऊपर आपको इंडियन बैठा हुआ मिलेगा। फिर हमारा देश पीछे क्यों रह गया? गुजरात के लोग उद्यमी हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, व्यापारी हैं, मेहनती हैं, व्यापार करना जानते हैं, इंडस्ट्री चलाना जानते हैं। पूरी दुनिया में जब जाते हैं तो देश का नाम रोशन करते हैं गुजरात के लोग। लेकिन जब अपने देश में आते हैं, गुजरात में आते हैं, तो उनको कहा जाता है खबरदार केजरीवाल की मीटिंग में गए तो। इसलिए हमारा देश पीछे रह गया। हम आपस में लड़ते रह गए, हम गंदी राजनीति का हिस्सा बन के रह गए। अगर इन्हीं लोगों के भरोसे देश छोड़ दिया तो दोस्तों 75 साल और पीछे रह जाएंगे। अब जरूरत है देश के लोगों को खड़ा होना पड़ेगा, एक सौ पचहत्तर, एक सौ तीस करोड़ लोगों को खड़ा होना पड़ेगा। इस देश को लोग आगे लेके जाएंगे, नेता और पार्टियां आगे लेके नहीं जाएंगी।
हमारे पास बेस्ट इंजीनियर हैं, बेस्ट डॉक्टर हैं, बेस्ट बिजनेसमैन हैं, बेस्ट किसान हैं, बेस्ट प्रोफेशनल्स हैं, बेस्ट वकील हैं, बेस्ट डॉक्टर हैं, फिर भी हम पीछे क्यों हैं? इसलिए कि हमारे देश की राजनीति बहुत खराब है। इस राजनीति को ठीक करना पड़ेगा। दिल्ली के अंदर हम लोगों ने पांच साल के अंदर, पहले मैं मैं भी एक आम आदमी हूं, मैं कभी जिंदगी में नहीं सोचता था मैं राजनीति में आऊंगा। किस्मत ने ऐसा पलटा खाया कि लोगों का प्यार मिला, किस्मत पलटी और दिल्ली का मुख्यमंत्री बन गया। पहले मैं सोचता था कि कुछ ज्यादा ही मुश्किल होता होगा सरकार चलाना, जो सर, समस्याएं समाधान नहीं हो रहा। मैं दिल्ली की झुग्गियों में काम किया करता था पहले। उसके पहले इनकम टैक्स में कमिश्नर था, कमिश्नर की नौकरी छोड़ दी। कमिश्नर की नौकरी छोड़ के मैं दिल्ली की झुग्गियों में काम करने लगा। झुग्गियों में मैं देखता था गरीब लोग सरकारी स्कूल में बच्चे भेजते हैं, सरकारी स्कूलों का इतना बुरा हाल था। सरकारी अस्पताल में इलाज कराने जाते हैं, सरकारी अस्पतालों का इतना बुरा हाल था। मुझे लगता था यार सत्तर साल हो गए देश को आजाद हुए, ये सरकारें बेचारी कोशिश तो कर रही हैं, हो नहीं पा रहा होगा इनसे। जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी, हमने पांच साल में सरकारी स्कूल ठीक कर दिया। अभी पूजा जी बोल रही थी, दिल्ली के सरकारी स्कूल पांच साल में इतने शानदार कर दिए, दिल्ली के सरकारी अस्पताल पांच साल में इतने शानदार कर दिए। सरकारी अस्पताल, आजकल दिल्ली में लोग फोर्टिस में और मैक्स में नहीं जाते, सरकारी अस्पताल में जाते हैं अपना इलाज कराने के लिए। तो फिर मेरे को लगने लगा यार ये तो धोखा हो गया देश के साथ। हो तो सकता था, स्कूल भी ठीक हो सकते थे, अस्पताल भी ठीक हो सकते थे, व्यापार भी ठीक हो सकता था, इंडस्ट्री भी ठीक हो सकती थी, सड़कें भी बन सकती थी, बिजली भी ठीक हो सकती थी, पानी भी ठीक हो सकता था। सत्तर साल में इन्होंने धोखा दिया है हम लोगों को, सत्तर साल में इन लोगों ने जानबूझ के हमें पिछड़ा रखा है। देश आगे बढ़ सकता है दोस्तों, ये गंदी राजनीति खत्म करनी पड़ेगी। बताइए, मैं अगर आपसे jamnagar मिलने आ रहा हूं, मैं कोई आतंकवादी हूं? मैं दिल्ली से चल के आ रहा हूं यार, एक कप चाय पिला दो बस, यही तो चाह रहा हूं मैं, और तो कुछ नहीं मांग रहा। और मैं पाटिल साहब से, सीएम साहब से निवेदन करूंगा, आप भी आइए ना इस मीटिंग में, बैठ के बात करते हैं, चर्चा करते हैं। गुजरात की संस्कृति तो यही है। गुजरात की संस्कृति ये थोड़ी है कि जीएसटी के अफसरों को फोन कर करके धमकाओगे, खबरदार कोई केजरीवाल की। अरे मैं कोई चोरी करके थोड़ी ले जा रहा हूं यार, कुछ धमकाने की क्या जरूरत है। और मैं गुजरात के सीएम साहब को आज आमंत्रित करता हूं, आप आइए दिल्ली में मीटिंग कीजिए, मैं आप किसी को नहीं धमकाऊंगा, सबको भेजूंगा आपकी मीटिंग में कि सुन के तो आओ। हो सकता है सीएम साहब गुजरात से जाके दिल्ली में कोई अच्छी बात कहें।
अच्छी बातों के आदान प्रदान में क्यों रोक लगाई जाती है? इस देश के अंदर अगर कोई आ रहे हैं, जा रहे हैं, क्यों? मेरे को एक साल पहले सूरत के कुछ व्यापारियों ने बुलाया, सूरत की एक एसोसिएशन ने बुलाया। मैंने कहा हाँ मैं आऊँगा। मैंने इनविटेशन स्वीकार कर लिया। जाने के 24 घंटे पहले उनका फोन आया कि सर प्लीज माफ कर दीजिए, हमें धमकी आ रही है कि अगर तुमने इनको बुलाया तो वो जिस हॉल में होना था हॉल की बुकिंग कैंसिल कर दी इन लोगों ने। अब मैं राजकोट में गया टाउन हॉल करने के लिए, हमारी बड़ा अच्छा आदान प्रदान हुआ, जैसे आज आदान प्रदान हुआ हमारा। मैंने बहुत सारी चीजें सारी लिखी, मैं सब पूजा जी ने बोला, विशाल जी ने बोला, जडेजा चेतन जी ने बोला, कई सारी चीजें मैं लिख रहा था सब, सब लोगों के। तो ये विचारों के आदान प्रदान से ही तो आगे बढ़ेंगे, ऐसे रोकने से थोड़ी आगे बढ़ेंगे। मैं राजकोट में गया, वहां पे बहुत अच्छा बताते हैं कि मेरी मीटिंग के बाद बड़ा तंग किया इन्होंने व्यापारियों को। आज मैं यहां आ रहा था, जाने के पहले ही इन्होंने धमकियां देनी चालू कर दी कि खबरदार जो केजरीवाल की मीटिंग में गए। ये तो सही नहीं है, ये गुजरात की संस्कृति नहीं है। मैं इनसे निवेदन करूंगा हाथ जोड़ के, बीजेपी वालों से, ऐसे नहीं करना चाहिए, ये सही नहीं है। आज मैं आपके बीच में, अक्सर क्या होता है, चुनाव के पहले पार्टियां आती हैं, पार्टियों को व्यापारी चुनाव के पहले ही याद आते हैं, क्योंकि डोनेशन लेना होता है। होता है कि नहीं होता? पार्टियों को चुनाव के पहले उद्योगपति याद आते हैं, व्यापारी याद आते हैं, उसके पहले कोई नहीं पूछता, उसके लिए डंडा मारते हैं पांच साल, फिर याद आते हैं। मैं आपसे डोनेशन लेने नहीं आया, मुझे डोनेशन नहीं चाहिए। मैं आज आपको सबको, गुजरात के व्यापारियों को, गुजरात के उद्योगपतियों को गुजरात के विकास में पार्टनर बनाने के लिए आया हूं। aam aadmi party की सरकार बनेगी तो आपको पार्टनर की तरह ट्रीट किया जाएगा। हुक्म आप देंगे, सरकार उस हुक्म को लागू करेगी। एक अंग्रेजी में कहावत है, the wearer knows where the shoe pinches. आपको पता है कि समस्या क्या है, सरकार में बैठे हुए लोगों को, बाबू को या मंत्री को थोड़ी पता है कि समस्या क्या है। और इतने किस्म किस्म के व्यापार, किस्म किस्म के उद्योग हैं, सरकार को सब कुछ थोड़ी पता होता है। आप निर्णय लेंगे, हम उसको लागू करेंगे। एक चीज है, दिल्ली के अंदर जब हमारी सरकार बनी थी नई नई 2013 में, 2014 में, उस टाइम कहा जाता था कि दिल्ली के व्यापारी बीजेपी का वोट बैंक है। आज सात साल हो गए दिल्ली में सरकार चलाते चलाते, हमने किसी भी बीजेपी के व्यापारी को जानबूझ के रेड रेड तो मारना बंद ही कर दिया, रेड राज बंद कर दिया, जीएसटी की कोई रेड नहीं होती है दिल्ली के अंदर अब, किसी किस्म की कोई रेड नहीं होती है। लेकिन किसी भी बीजेपी के व्यापारी को हमने परेशान नहीं किया। आप फोन करके पूछ लीजिए, हमने व्यापारियों का दिल जीता है, अपने आचरण से, अपनी नीतियों से हमने व्यापारियों का दिल जीता है। आप फोन करके पूछिए दिल्ली के किसी व्यापारी को, अगर वो केजरीवाल गंदा आदमी है, मुझे वोट मत देना। ये बड़ी बात बोल रहा हूं मैं। आपके बहुत दोस्त रिश्तेदार रहते होंगे दिल्ली के अंदर, अगर कोई दिल्ली का आदमी ये कह दे केजरीवाल गंदा आदमी है, गंदा काम कर रहा है, मुझे वोट मत देना। पिछली बार 2020 के चुनाव में मैंने दिल्ली की जनता को बोला था कि अगर आपको लगता है पांच साल में मैंने काम नहीं किया तो मुझे वोट मत देना। मुझे नहीं लगता पांच साल काम करने के बाद किसी भी नेता की इतनी हिम्मत होती है कि अपनी जनता के बीच में जाके ये कह सके कि अगर मैंने काम नहीं किया तो मुझे वोट मत देना। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप 27 साल से यहां पे भारतीय जनता पार्टी का राज है। आज मैंने आपसे विचारों का आदान प्रदान किया, आपने मुझे इतनी सारी बातें बताई, उस पर अभी गौर करूंगा मैं। कभी बीजेपी वालों ने बैठ के आपसे इस तरह से बातचीत की, आपकी बातें सुनी, आपकी समस्याएं सुनी? मुझे लगता है भाषण ही देके चले गए होंगे, जब भी आपको बुलाया होगा वो भाषण देते हैं, आप सुनते हैं और आप निकल जाते हैं। ये सुनना बहुत जरूरी है। जनतंत्र है, जनता का शासन है, जनता की समस्याएं सुनेंगे नहीं तो पता कैसे चलेगा। अभी लट्ठा कांड हुआ, कई लोगों की मौत हुई। कहते हैं कि गुजरात में नशाबंदी है, शराबबंदी है, खुलेआम शराब मिल रही है, मिल रही है कि नहीं मिल रही है? बताते हैं फोन पे फोन करो, घर पे डिलीवर होती है। कोई दा, दारू बता दो, कोई दारू का ब्रांड बता दो, फॉरेन लिकर चाहिए, देसी दारू चाहिए, जो चाहिए वो कहते हैं कि बड़े आराम से मिलती है। हजारों हजारों करोड़ का धंधा है। किसका है ये? कौन चला रहा है? कौन मास्टरमाइंड है इसका? सबको पता है, सबको पता है। अब जब ये लट्ठा कांड हुआ, कई लोगों की मौत हुई, कई लोग अस्पताल में एडमिट थे, मैं उनसे मिलने के लिए गया, उनसे पूछा मैंने, मैंने कहा कि कहां से आई शराब? कहते हैं सर रोज आती है। मैंने कहा छुपके दे के जाता? कहता नहीं, खुलेआम गांव में बिकती है, रोज आती है, रोज गांव में बिकती है। खुलेआम दारू बिक रही है, तो ऐसा तो नहीं पता हो सकता कि सरकार को नहीं पता, सरकार को तो पता है, इसका मतलब पुलिस प्रशासन की मर्जी से चल रहा है, प्रशासन की भागीदारी से चल रहा है। मैं उनसे मिलने के लिए गया अस्पताल में, दिल्ली का मुख्यमंत्री, गुजरात के मुख्यमंत्री उनसे मिलने के लिए नहीं गए, पाटिल साहब उनसे मिलने के लिए नहीं गए। हर चीज तो वोट के तराजू में नहीं तोलनी चाहिए ना, इंसानियत भी तो कुछ होती है।
अपने ही तो राज्य के लोग हैं, अपने ही तो देश के लोग हैं। जाने में क्या हर्ज है? ये थोड़ी देखना चाहिए कि वोट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कितने वोट जाएंगे, कितने वोट आए। हर चीज वोट से नहीं होती, इंसान है, इंसानियत है। आजकल रेवड़ी की खूब चर्चा हो रही है पूरे देश के अंदर, फ्री की रेवड़ी, फ्री की रेवड़ी, फ्री की रेवड़ी। हमने दिल्ली में सरकारी स्कूल बहुत शानदार कर दिए। सरकारी स्कूलों में इस साल 400 से ज्यादा बच्चों ने आईआईटी के पेपर पास किए हैं, इंजीनियरिंग के पेपर पास किए हैं। मैं भी आईआईटी से हूं। 400 से ज्यादा बच्चों ने नीट के पेपर पास किए हैं, मेडिकल के, सरकारी स्कूलों के। इतने बच्चे अब मेडिकल में इसमें जा रहे हैं, इतने बच्चे शानदार अंग्रेजी बोलने लगे हैं। 99% से ज्यादा नतीजा आया है सरकारी स्कूलों का इस बार दिल्ली सरकार का, दिल्ली के सरकारी स्कूलों का। शानदार सरकारी स्कूल कर दिए। अगर सरकारी स्कूलों के अंदर मैं फ्री में शिक्षा दे रहा हूं तो आपसे पूछना चाहता हूं, गलत कर रहा हूं क्या मैं? बच्चों को सर अच्छी शिक्षा फ्री में मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए? ये तो राष्ट्र निर्माण का काम है, ये तो अच्छा काम है। अगर हम अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे रहा हूं, मैं अगर मैंने अच्छी शिक्षा कर दी और फ्री में दे रहा हूं, बताओ क्या गलत काम कर रहा हूं? पहले दिल्ली के सरकारी अस्पतालों का बहुत बुरा हाल था, टूटे फूटे थे, दवाइयां नहीं मिलती थी, मशीनें खराब थी, एक्सरे की, एमआरआई की मशीनें खराब पड़ी, मैंने सब ठीक कर दिया। सेंट्रली एयर कंडीशन बना दिए सारे सरकारी अस्पताल, मोहल्ला क्लिनिक खोल दिए, सारी दवाइयां फ्री मिलती हैं। दिल्ली में 2 करोड़ लोग रहते हैं। हमने पॉलिसी बना दी कि हर आदमी और हर औरत और हर बच्चे का इलाज मुफ्त होगा, चाहे 10 लाख रुपए का खर्चा आए, चाहे 40 लाख रुपए का खर्चा आए, चाहे 10 रुपए का खर्चा आए, एक क्रोसिन से लेके और ट्रांसप्लांट तक सब कुछ मुफ्त है। चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, हम ये नहीं पूछते कि तुम अमीर हो, बीपीएल का कार्ड लाओ, हम ये नहीं पूछते। 2 करोड़ लोगों का इलाज अगर हमने मुफ्त कर दिया, बताइए मैंने क्या गलत किया? कहते हैं फ्री की रेवड़ी बांट रहा है केजरीवाल। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? नहीं तो टैक्स किस चीज का देते हैं? अभी एक व्यापारी भाई ने बड़ा सही बोला कि व्यापारियों को क्या मिलता है, इतना टैक्स देते हैं, रिटायरमेंट होनी चाहिए, पर रिटायरमेंट तो छोड़ो, जब आप रिटायरमेंट नहीं होते तब आपको क्या मिलता है? हर साल टैक्स ही तो देते हो, टैक्स के बदले में मिलता क्या है? गालियां मिलती हैं। कहते हैं चोर है व्यापारी, यही तो कहते हैं। अगर मैंने सबका इलाज मुफ्त कर दिया, सबकी शिक्षा मुफ्त कर दी, बताइए मैंने क्या गलत किया? कहते हैं केजरीवाल फ्री की रेवड़ी बांट रहा है। 300 यूनिट बिजली मुफ्त कर दी।
पंजाब में 300 यूनिट, दिल्ली में 200 यूनिट। 200 यूनिट हर परिवार को मुफ्त बिजली मिलती है। 200 यूनिट हर परिवार को मुफ्त, लेकिन ऐसा नहीं है कि बिजली आती नहीं है। 24 घंटे बिजली आती है, पहले नहीं आती थी, अब 24 घंटे बिजली आती है, मुफ्त बिजली आती है। कहते हैं घाटे में चले जाएगा बजट। पंजाब में अभी नई नई सरकार बनी है, फर्स्ट क्वार्टर एक अप्रैल, अप्रैल मई जून, एक अप्रैल से 30 जून तक का जो बजट है पंजाब सरकार का, पिछले साल पंद्रह हजार करोड़ का रेवेन्यू आया था, हमारी सरकार बनते ही इक्कीस हजार करोड़ का रेवेन्यू आ गया। फ्री बिजली देने का खर्चा निकल गया हमारा। ईमानदार लोग हैं, ईमानदारी से सरकार चलाते हैं। जब ईमानदारी से सरकार चलाते हैं तो जनता भी टैक्स देती है, खर्चा निकल गया। दिल्ली का बजट सीएजी की रिपोर्ट में लिखा है, दिल्ली का बजट अकेला पूरे देश में दिल्ली का बजट है जो कि नफे में चल रहा है, घाटे में नहीं चल रहा। गुजरात सरकार के ऊपर साढ़े तीन लाख करोड़ का, साढ़े तीन लाख करोड़ का कर्जा है, दिल्ली सरकार के ऊपर कोई कर्जा नहीं है, सारा कर्जा खत्म। सारी चीजें फ्री दे रहा हूं। खूब इन लोगों ने अपने दोस्तों के 11 लाख करोड़ रुपए माफ कर दिए। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, वो ठीक है कि बच्चों को फ्री एजुकेशन देना ठीक है? मैं अब इस पे आता हूं। कई लोगों ने बड़ी अच्छी अच्छी बातें कही। एक कहा कि ट्रिब्यूनल नहीं बनाया इन्होंने। बहुत सारी बातें ये है, जानबूझ के भ्रष्टाचार करने के लिए सिस्टम बनाया जाता है। इन्होंने बताया ट्रिब्यूनल नहीं बनाया, ट्रिब्यूनल नहीं बनाया तो लोग तंग होते हैं, लोग तंग होते हैं तो रिश्वत देते हैं, रिश्वत देते हैं तो रिश्वत ऐसी थोड़ी है, ऊपर तक जाता है पैसा, जाता है कि नहीं जाता है? पैसा ऊपर तक जाता है, मंत्री तक जाता है, तभी तो रिश्वत चल रही है। अगर मंत्री को पैसा नहीं चाहिए तो फिर रिश्वत क्यों चले, क्यों रिश्वत नहीं चलेगी? जानबूझ तो ट्रिब्यूनल बनाएंगे, हमारी सरकार बनेगी तो ट्रिब्यूनल बनाएंगे। एक भाई ने बड़ा अच्छा हिंदी के बारे में और अंग्रेजी के बारे में बात की, उन्होंने, मुन्ना भाई थे शायद, उन्होंने कहा कि अंग्रेजी का पूरा सिस्टम क्यों चालू है। मुझे लगता है आजादी के वक्त हमसे कुछ, जब हम देश आजाद हुआ, कुछ गलतियां हुई, मुझे लगता है हमने पूरा का पूरा अंग्रेजों का सिस्टम लागू रखा। हमें सिस्टम बदलना चाहिए था। अंग्रेजों ने सिस्टम हमारे ऊपर हुकूमत करने के लिए बनाया था, हमने उस सिस्टम को नहीं बदला, भाषा तक को नहीं बदला, एजुकेशन सिस्टम को नहीं बदला। एजुकेशन सिस्टम 1930 में मैकॉले बना के गया था, उस मैकॉले के सिस्टम को भी लागू रखा, आज तक वही एजुकेशन सिस्टम चल रहा है। अभी भी हम क्लर्क, बीए, बीएससी, बीकॉम करने के बाद हमारे बच्चे नौकरी ढूंढ रहे हैं। अब दिल्ली के अंदर हम अपना पूरा एजुकेशन सिस्टम बदल रहे हैं। हमने सारा सिस्टम लागू रखा। आज हमें हिंदी में बोलते हुए कई कई लोगों को शर्म आती है, अंग्रेजी में बोलते हैं तो उनको लगता है कि मैं बड़ा चौड़ा हो गया, मैं बड़ा।
इसीलिए मैंने तो ये ठाना है, मैं कहीं भी जाता हूं, किसी भी अंग्रेजी के, अभी किसी एम्बेसी ने बुलाया था मेरे को, उनमें किसी को सामने जितने बैठे थे हिंदी नहीं आती थी। मैंने कहा भाई देखो मैं तो हिंदी में बोलूंगा, मेरे को अंग्रेजी आती है बोलनी, लेकिन मैंने कहा मैं तो हिंदी में बोलूंगा, मेरे को गर्व है, मैं हिंदी भाषी हूं, मेरे को हिंदी भाषी होने में गर्व है। मैंने कहा मैं तो हिंदी में बोलूंगा, आप ट्रांसलेटर अपने लिए रख लो। तो उन्होंने एक ट्रांसलेटर बगल में बिठाया, <laughs> उसने सारा ट्रांसलेट किया। हिंदी अपनी मातृभाषा पे तो गर्व होना चाहिए। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि हमने आजादी के वक्त एज it is पूरे के पूरे सिस्टम को अंग्रेजों से ले लिया, उन सारी चीजों को बदलने की दरकार है इस टाइम। पोल्यूशन बोर्ड में किसी ने बोला पोल्यूशन बोर्ड वाले बहुत गड़बड़ करते हैं, जबरदस्ती के नोटिस भेजते हैं, पैसे दे दो तो फिर नोटिस विड्रॉ कर लेते हैं। इसको बदलेंगे, हमारी सरकार आएगी, हम ईमानदारी से काम करेंगे। जीएसटी, उन्होंने कहा कि पेमेंट लेने तो आ जाते हैं लेकिन हमारी पेमेंट फंस जाए तो कोई उसकी चर्चा नहीं करता। एक और भाई ने कहा, वो बड़ा अच्छा उन्होंने बोला, मैं मेरे पिताजी तो नौकरी करते थे लेकिन मेरे दादा नाना चाचा पूरे सब व्यापारी जगत से आते हैं, मैं जानता हूं कि पेमेंट फंस जाए तो कितनी मुश्किल होती है। इसके ऊपर कुछ ना कुछ तो होना चाहिए, कुछ ना कुछ कानून तो होना चाहिए। उन्होंने बड़ा अच्छा सुझाव दिया, लेकिन सभी आप व्यापारियों के साथ बैठ के, हमारी सरकार बनेगी तो सभी व्यापारियों के साथ बैठ के इसका समाधान निकलना चाहिए कि अगर किसी व्यापारी की पेमेंट फंस जाए और वो पेमेंट ना दे तो इसका क्या समाधान है। आप लोगों से अगर अच्छे विचार मिलेंगे तो इस पे कानून बनाने में हमें कोई गरेज नहीं है। मुझे लगता है गुजरात में कानून बनेगा तो पूरे देश को उससे दिशा मिलेगी, पूरे देश के अंदर उस किस्म के कानून बनने चालू होंगे। पूजा जी ने एजुकेशन के बारे में बात की, हमारी सरकार बनेगी तो गुजरात के भी एजुकेशन को बदलेंगे। चेतन जी ने कहा कि चार साल के बाद नोटिस देते हैं, उस अफसर के ऊपर तो एक्शन होना चाहिए। चार साल सो रहे थे क्या तुम? चार साल कर क्या रहे थे तुम? कमोडिटी एक्सचेंज, ये बहुत बड़ा मुद्दा है। इसमें मतलब ना आदमी के पास कुछ नहीं है, बैठ जाते हैं कंप्यूटर पे सवेरे सवेरे और शाम तक लिया बेची करते रहते हैं, और ना माल है ना इधर माल है ना उधर माल है, बस केवल इसके ऊपर तो एक्शन होना चाहिए। इसकी वजह से बिल्कुल सही कहा, महंगाई का एक बहुत बड़ा कारण ये कमोडिटी एक्सचेंज है। हाँ जी, हाँ जी, लेकिन एक्शन नहीं ले रहे। बिल्कुल बिल्कुल मैं सहमत हूं आपसे। जीआईडीसी एक्टिव नहीं है, जीआईडीसी को एक्टिव किया जाएगा। एक जीएसटी के ऊपर आया था कि हमें पता ही नहीं कि कौन सी स्लैब में हमारा सामान आता है। जब हमने राजकोट में अभी वो व्यापारियों की एक बड़ा अच्छा सुझाव आया, उन्होंने कहा कि अगर हम अपने जीएसटी के डिपार्टमेंट में कुछ लोगों को बिठा दें और जो जो लोगों की समस्याएं हों, अगर वो वहां पे आके और उनसे पूछें तो उनसे काफी समाधान मिल जाएगा। ये मैं दिल्ली में भी लागू करने की कोशिश करूंगा और गुजरात में सरकार बनेगी तो गुजरात, फिर आप आइए वहां पे, उनसे पूछिए, वो जो आपको कहते हैं वो आप उसी के हिसाब से आप अपना कर सकते हैं काम। आज मैं व्यापारियों के बीच में पांच किस्म की गारंटी देके जा रहा हूं व्यापारियों को। मैंने एक ये नया शब्द दे भारत की राजनीति में शुरू किया, गारंटी, क्योंकि ये कभी को कोई कहता है घोषणा पत्र, कोई कहता है मैनिफेस्टो, और फिर चुनाव के बाद कहते हैं कौन सा घोषणा पत्र, कौन सा मैनिफेस्टो, हमने तो जुमला किया था। तो हमने कहा गारंटी, केजरीवाल की गारंटी, जैसे होता था ना फेविकोल का जोड़ है ये टूटेगा नहीं, तो केजरीवाल की गारंटी है ये कभी टूटेगी नहीं। और गारंटी इसलिए कि मार्केट में जाते हो आप, टीवी खरीद के लाते हो, अगर गारंटी मिलती है, अगर टीवी गड़बड़ निकल आए तो वापस वापसी की गारंटी। हम भी गारंटी दे रहे हैं कि अगर हम अपनी बातें पूरी ना करें, अगली बार धक्के मार के हमें बाहर निकाल देना, अगली बार वोट मत देना, वोट मांगने नहीं आएंगे अगली बार हम। पहली गारंटी, ये डर का माहौल खत्म करेंगे। आप जिस मर्जी पार्टी से हो, जिस पार्टी से हो, जहां जाना चाहो, कल केजरीवाल की मीटिंग में जाना चाहो, पाटिल साहब की मीटिंग में जाना चाहो, किसी की मीटिंग में जाना चाहो, आप फ्री हो जाने के लिए यार। ये डर का माहौल खत्म करेंगे, निडरता के साथ आप अपना काम कीजिए। दूसरी गारंटी, व्यापारियों को इज्जत देंगे। व्यापारी पैसा कमा लेता है, इज्जत का भूखा होता है, उसको कोई सरकार इज्जत नहीं देती। मैं इनकम टैक्स में होता था पहले, इनकम टैक्स में कमिश्नर की नौकरी करता था। एक माहौल पूरे देश में ऐसे बना दिया गया है कि व्यापारी तो चोरी करता है, व्यापारी तो चोर, व्यापारी सबसे ज्यादा मेहनत करता है, 24 घंटे मेहनत करता है, खून पसीना बहाता है, उसके बाद टैक्स देता है, उसके बाद दान पुण्य करता है, उसके बाद व्यापारी सबसे ज्यादा मेहनत करता है। व्यापारी को इज्जत देंगे, उद्योगपतियों को इज्जत देंगे। तीसरी बात, रेड राज बंद करेंगे, कोई रेड नहीं होगी इसके बाद। ये मैं दिल्ली के अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं। जब हमने दिल्ली में नई नई सरकार बनाई, हमने कहा कोई रेड नहीं होगी। कई सारे हमारे अफसर आए, सर ये ऐसे तो ये व्यापारी चोरी करना चालू कर देंगे। मैंने कहा भरोसा रखो, व्यापारियों पे भरोसा रखो, सब देंगे पैसा। आप यकीन नहीं करोगे, हमारा जब हमारी सरकार बनी थी, तीस हजार करोड़ का दिल्ली का टोटल रेवेन्यू था।
आज सात साल में पचहत्तर हजार करोड़ रेवेन्यू हो गया। हमने कोई रेड नहीं मारी, व्यापारी खुद ब खुद दे रहे हैं कि देख रहे हैं व्यापारी कि केजरीवाल स्कूल भी ठीक कर रहा है, अस्पताल भी ठीक कर रहा है, बिजली भी दे रहा है, पानी भी दे रहा है, हमारे भले का काम कर रहा है। व्यापारी खुद ब खुद देना चाहता है। वो कहता है यार तुम अपने दफ्तर में बैठो, मेरे को तंग मत करो। बस एक ही शर्त होती है व्यापारी की, मेरे को तंग मत करो। रेड राज बंद करेंगे, भ्रष्टाचार बंद करेंगे। और दिल्ली में हमने एक नई किस्म की योजना, पूरी दुनिया में, वो पूरे दुनिया में केवल दिल्ली में है, हमने शुरू की है door step delivery of services. इसका मतलब है जैसे आप पिज्जा ऑर्डर करते हो, कैसे करते हो? एक फोन नंबर होता है, उस पर आप फोन करते हो, बोलते हो मेरे को फलाना फलाना पिज्जा चाहिए, आधे घंटे के अंदर आपका पिज्जा आपके घर में आ जाता है। ऐसे ही अब दिल्ली सरकार के अंदर अगर आपको कोई काम कराना हो तो आपको दिल्ली सरकार के दफ्तर में जाने की जरूरत नहीं है। आपको एक फोन नंबर दे दिया हम लोगों ने, दिल्ली के लोगों को हमने फोन नंबर दे दिया, 1076 है शायद, 1076, 1076 है। दिल्ली में जाओ तो वहां काम करता है, यहां पे काम नहीं करेगा। उस नंबर पे आप फोन करो, आप बोलो मुझे बिजली का नया कनेक्शन चाहिए, मुझे पानी का नया कनेक्शन चाहिए, मुझे लाइसेंस बनवाना है, मुझे राशन कार्ड बनवाना है, मुझे फलाना फलाना जीएसटी नंबर, आपको जो भी काम है आप उस नंबर पे बताइए, उधर से आवाज आएगी कि आपके घर हम कितने बजे आए आपका काम करने के लिए। दिल्ली सरकार से एक ऑफिसर उतने ही बजे आपके घर आता है, एक छोटी सी फोटोकॉपिंग मशीन लेके आता है, आपसे जो डॉक्यूमेंट्स है उसकी फोटोकॉपी करा के और ले जाता है। आपका काम एक हफ्ते या दस दिन के अंदर आपका कागज बाई पोस्ट आपके घर आ जाता है। कोई चक्कर काटने की जरूरत नहीं, कुछ नहीं। ये क्यों हुआ? ये इसलिए हुआ क्योंकि हमारी सरकार ईमानदार है। अगर हम बेईमान होते, अगर दिल्ली का मुख्यमंत्री बेईमान होता क्या करता? जीएसटी वालों को कहता है महीने के अंत में मेरे को इतना पैसा चाहिए। फिर वो कहते हैं सर ये थोड़ा सा एक अप्रूवल और एक एनओसी और लगा देते हैं इसमें, तो वहां पे पैसा इकट्ठा होना चाहिए। फिर हम डोर स्टेप डिलीवरी नहीं करते। डोर स्टेप डिलीवरी केवल ईमानदार सरकार कर सकती है। आज केवल दिल्ली के अंदर है, पंजाब में भी लागू करने जा रहे हैं, तो गुजरात में भी लागू करेंगे। चौथी चीज, पहले वैट होता था, उसके बहुत सारे मुकदमे आज भी चल रहे हैं, पुराने मुकदमे चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं? दुखी हैं लोग उससे। तो वैट एमनेस्टी स्कीम लाई जाएगी, पुराने सारे मुकदमे खत्म किए जाएंगे, आपको एक मौका दिया जाएगा और वैट एमनेस्टी स्कीम लाई जाएगी। और जितने पेंडिंग वैट के रिफंड हैं वो छह महीने के अंदर सारे वैट के रिफंड आप लोगों को दे दिए जाएंगे। और आखिरी पांचवी चीज, आपको पार्टनर के रूप में, आज यहाँ पे कोई सारी बातें तो आई नहीं, इतने किस्म के व्यापार, इतने किस्म के उद्योग, रोज कोई ना कोई समस्या, तो एक बॉडी बनाएंगे, एडवाइजरी बॉडी आप लोगों की, हर सेक्टर के उसमें रिप्रेजेंटेटिव होंगे। आप लोग उसमें हमें बताएंगे सरकार को कि ये काम कीजिए, और वही काम सरकार करेगी। सरकार पे आपका डिसीजन बाइंडिंग होगा, आपको पार्टनर के रूप में ट्रीट किया जाएगा। तो ये पांच गारंटी मैं आज आपको देके जा रहा हूं। और फिर से मैं गुजरात के विकास में आप लोगों को पार्टनर बनाने के लिए आया हूं। आज आप लोग आए, इतनी बड़ी संख्या में आए, सभी डर और धमकियों को सहन करके आए, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं। बहुत बहुत शुक्रिया।